उत्तर प्रदेश में एक लोकसभा और दो विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर प्रचार का दौर खत्म हो चुका है। सोमवार को मैनपुरी लोकसभा के साथ साथ रामपुर और खतौली विधानसभा सीटों में उपचुनाव के लिए वोट डाले जाएंगे। इन तीनों सीटों पर बीजेपी और समाजवादी पार्टी में सीधा टक्कर देखने को मिल रही है। मतदान में किसी तरह की धांधली न हो, इसके लिए वोटिंग से पहले ही समाजवादी पार्टी राज्य निर्वाचन आयोग के दरवाजे पर पहुंच गई है। दरअसल समाजवादी पार्टी को डर है कि बीजेपी इस उपचुनाव में जीतने के लिए कोई भी हथकंडा अपना सकती है। इसी को लेकर सपा का एक प्रतिनिधिमंडल मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मुलाकात करने पहुंचा और ज्ञापन सौंपकर शांतिपूर्ण तरीके से चुनाव संपन्न करवाने की मांग की।
कल मैनपुरी लोकसभा उपचुनाव का, रामपुर विधानसभा उपचुनाव का और खतौली उपचुनाव का मतदान है पाँच तारीख को, और निर्वाचन आयोग में हम लगातार आ रहे हैं। आज मैं और रविदास मेहरोत्रा जी, के के श्रीवास्तव जी, हम लोग आए हैं। जिस तरह से प्रशासन के हाथ में चुनाव चला गया है, उससे निष्पक्ष चुनाव होना बहुत मुश्किल है। इसलिए निर्वाचन आयोग को हस्तक्षेप करना पड़ेगा। निर्वाचन आयोग की ही जिम्मेदारी है निष्पक्ष चुनाव कराने की, संवैधानिक जिम्मेदारी है। निर्वाचन आयोग को अपनी इस जिम्मेदारी का, संवैधानिक जिम्मेदारी का पूरी मुस्तैदी के साथ निर्वहन करना चाहिए। मैनपुरी में संवेदनशील, अति संवेदनशील वहां किए जा रहे हैं जहां समाजवादी पार्टी का गढ़ है, उनके समर्थक हैं। ज़्यादा से ज़्यादा गांव के, देहात के लोग ऐसे जो समाजवादी पार्टी के हमेशा साथ रहे हैं, वहां पर वो लगातार उनकी ये कोशिश है कि इनका मतदान कम हो या ना हो। पुलिस पूरा तांडव कर रही है। प्रशासनिक जो मशीनरी है वो भाजपा के हाथ में खेल रही है। ये हमने पूरा आरोप लगाया है उनको ऊपर, लेकिन अभी तक उसका कोई समाधान निर्वाचन आयोग नहीं ढूंढ पा रहा है।
समाजवादी पार्टी का आरोप है कि मतदान से पहले ही बीजेपी प्रशासन के जरिए चुनाव को अपने पक्ष में करने की कोशिश कर रही है। समाजवादी पार्टी का प्रतिनिधिमंडल ने आरोप लगाया है कि बेवजह चुनाव से पहले सपा कार्यकर्ताओं को पुलिस गिरफ्तार कर रही है। प्रशासनिक अधिकारी सरकार के इशारे पर काम कर रहे हैं।
जो हत्या के और तमाम मुलजिम हैं उन पर पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है, लेकिन समाजवादी पार्टी के जो पोलिंग बूथ के इंचार्ज हैं, जो कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, उन पर कार्रवाई करने का काम कर रहा है। और मैनपुरी में अस्थायी रूप से जेल बनाई गई है और उस जेल के अंदर सारे सपा के नेताओं को बंद करने का आज रात में प्लानिंग है। आज रात भर जो है प्रशासन के लोग सपा के नेताओं कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार करने का प्रयास करेंगे। ये हमारा स्पष्ट रूप से आरोप है और चुनाव आयोग अगर कार्रवाई करेगा तभी निष्पक्ष चुनाव होना संभव है।
सोमवार को मैनपुरी लोकसभा और रामपुर के अलावा खतौली विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के लिए वोट डाले जाएंगे। मायावती की बी एस पी और कांग्रेस पार्टी ने उन उपचुनावों में अपने उम्मीदवार नहीं उतारे हैं। ऐसे में बीजेपी और सपा गठबंधन के बीच यहां सीधी लड़ाई है, जिसको देखते हुए बीजेपी और सपा दोनों ने अपनी ओर से पूरी ताकत झोंक दी है। अब समाजवादी पार्टी का आरोप है कि बीजेपी चुनाव जीतने के लिए कुछ भी कर सकती है। ऐसे में निष्पक्ष चुनाव कराना चुनाव आयोग के लिए बड़ी चुनौती होगी। Punjab Kesari टीवी के लिए लखनऊ से अनिल सैनी की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।